Everyone, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम टाइप्स ऑफ फोर्स के बारे में जानेंगे। इससे पहले हम फोर्स के बारे में जान चुके हैं और फोर्स कितने, फोर्स के इफेक्ट्स क्या होते हैं ये भी हमने अभी जो फर्स्ट पार्ट था उसमें पढ़ा है। तो अब हम जानेंगे कि टाइप्स ऑफ फोर्स क्या है, कितने टाइप्स के फोर्स हैं। The different types of forces are, पहला है that is gravitational force. आपने बहुत सुना होगा कि जो अर्थ है वो जो सन के अराउंड रिवॉल्व करता है वो उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण होता है। तो आप जानते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स होता क्या है। The earth has a force that attract और pull objects towards it. If we throw a ball upward in the air, it comes down back on the earth because of its gravitational force. If Earth did not have its this force, things would be floating like astronaut floating in the spaceship in the space. यानी कि क्या बोल रहा है कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है। ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो अर्थ जब किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ पुल करता है, खींचता है, अट्रैक्ट करता है, so this is called gravitational force. ठीक है, अर्थ जब किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचता है that is earth gravitational force. Gravitational force सिर्फ अर्थ के पास नहीं है, वो मून के पास भी है और वो सेम टू सेम प्लैनेट्स के पास भी है बाकी, और सन के पास भी है। तो सन भी क्या करता है, सन भी प्लैनेट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और उसी में वो रिवॉल्व करते रहते हैं। तो सभी के पास अपना एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। जितना ज़्यादा बड़ा ऑब्जेक्ट होगा उतना ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा। जैसे कि सन का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो हमारे अर्थ से ज़्यादा है ना, तो इसी तरीके से जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो साइज से कम या ज़्यादा होता है। ठीक है, now let's next move on to the next topic, that is magnetic force. Magnet attracts object made of iron and nickel. This force is, uh, is of magnet is called magnetic force. यानी कि मैग्नेट जो होते हैं जब ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट uh, करते हैं उसको कहते हैं हम मैग्नेटिक फोर्स। ठीक है, अब muscular force. When we use our muscle, our limbs to pull or push objects, we apply muscular force. जब भी, भी हम किसी भी चीज़ को उठाने में या रखने में या कुछ भी करने में अपने मसल्स का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर मस्कुलर फोर्स यूज़ हो रहा है। जैसे कि हमने कोई सामान उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रख लिया, आप सभी लोग स्कूल बैग लेकर के आते हो, वो हो गया। हम जब बाइक चलाते हैं, कोई भी साइकिल चलाते हैं तो क्या मसल्स का यूज़ करते हैं ना, हम अपने हाथ से ब्रेक लगाते हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर भी मस्कुलर जो फोर्स है वो लग रहा है। तो मस्कुलर फोर्स क्या है आप सभी को पता चल गया होगा। Now elastic force, what is elastic force? Elastic force क्या है? We can stretch और compress things like elastic with elastic force. It is used in ropes for bungee jump, bungee jumping. आप सबने देखा है किस तरीके से इलास्टिक जो थिंग होती है वो पैर में एक रोप लगा दी जाती है और लोग माउंटेन से या किसी भी हाइट से कूदते हैं। ठीक है, तो इलास्टिक फोर्स ये होता है। ठीक है, now the next Mechanical force mechanical force मतलब कि मशीन्स के द्वारा, मशीन के थ्रू जो भी फोर्स लगता है उसे हम मैकेनिकल फोर्स कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल्स दिए हुए हैं, और हम ले सकते हैं जैसे इंक्लाइन प्लेन हो गया, व्हील्स हो गए, ये सारे भी एक सिंपल मशीन्स हैं, ठीक है। Buoyant force, when we push a floating object, object down in the water, it comes up with an upward thrust. This is called buoyant force. Buoyant मतलब होता है कि तैरना, ठीक है, तैरने की जो क्षमता होती है किसी भी ऑब्जेक्ट की, उसे हम कहते हैं, उसी को हम बायोन्ट कहते हैं, ठीक है। तो बायोन्ट फोर्स क्या हो गया, जब कोई भी ऑब्जेक्ट जब वाटर के सरफेस पर आ जाता है थ्रस्ट करके, मतलब धक्का देकर अपने आप को, जैसे लकड़ी जो होती है उसको जितना भी कर लीजिए वो डूबेगी नहीं, वो ऊपर ही आएगी, है ना। तो that is कि वो उसका बायोन्ट फोर्स है, ठीक है। तो आज हमने कितने फोर्स पढ़े, आज हमने पढ़े हैं मस्कुलर फोर्स पढ़ा हमने, ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ा, magnetic force, elastic force, mechanical, इतने फोर्स हमने पढ़े हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आगे इसी चैप्टर को कैरी ऑन करेंगे। Till then bye bye everyone, take care.